कार्ड धारकों को मुख्यमंत्री जनायोग योजना के तहत आईश्मान कार्ड दिये गए ये कार्ड आईश्मान अंतियोदे के द्वार कारक्रम के तहत बाटे गए है इस कार्ड के लाभारतियों को साल में पांच लाग तक के मुफ्तिलाज का लाभ मिलेगा रिपोर्ट देखिए रिपोर्ट देखिए पांच लाख रुपे तक मुफ्त इलाज मिल सकेगा अंतियोदे कार्ट धारकों को मुखे मंत्री जना रोग या भियान से जोड़ा गया है और पूरे प्रदेश में एक लाख कार्ट बाटे जाएंगे अंतोदे कार्ट होल्डर जो माने जाते हैं गरीबों से नीचे भी गरीब से तबसे अंतिम पाइदान पर रहने वाले उनको भी हमने 40 लाख परिवारों को हमने उसमें 40 लाख कार्ड होल्डर को हमने उसमें जोड़ा है और 11 पॉइंट पैसर ट्राक ऐसे लोग हैं जो स्रम विभाग में पंजिगत हैं उनको भी इसी योजना के अंतरगर जोड़ के अब लगबग हमारे पास 8.22 करोड लाभारती को 5 लाख तक पीमा का उप्चार उनको मिलने का एक योजना बन चुका है सीम योगी आदितिनाथ ने अपने हाथ से बिकेटी ब्लॉक के गाउं के अंतियोदे लाभारतियों को कार्ड दिये सीम योगी ने कहा कि इस योजना से यूपी में 6 करोड लोग प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े हैं लेकिन अब छुटे परिवार भी इस योजना का लाभ उठा सकेगे देश के अंदर 50 करोड लोगों को इस योजना से प्रत्यवर से 5 लाग का स्वास्त बीमा का कवर दे रहा है तो तरप्रदेश के अंदर 6 करोड लोग आईसमान भारत के साथ प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से जुड़े हैं हर बड़ा हॉस्पिटल आज के दिन पर आईसमान भारत में इंपैनर्ड है वहर व्यक्ति वहाँ अपना उप्चार बेजजग करा सकता है पांच लाग रुपे तक की स्वास्त बीमा से अच्छा दित होने के बाद बेजजग वहाँ अपना उप्चार करा सकता है अंतियोदे काडधार को आईशमान काड मिल जाने के बाद परिवार में किसी भिस अदस्सिक बीमारी के हालत में पांच लाग रुपे तक का मुफते लाज का लाब मिल सकेगा इस काड का लाब पाने के लिए लाभार्तियों को अस्पताल में कोई भुकता नहीं करना पड़ेगा काड धारी इस योशना का लाब सरकारी और लिस्टिट गयार सरकारी अस्पतालों में पास सकेंगे स्पेशल रिपोर्ट भारत समाचवार